एटेम रूम के अंदर एसी क्यों होता है और क्या भी जानते हैं कि इंडिया का सबसे पहला सोलार पावर्ड एयरपोर्ट कौन सा था और क्या हो अगर धरती के पास भी सैटन जैसा रिंग हो जाता ऐसा है रंडम एन उसम फैक्ट को जाने के लिए इस वीडियो को लाज तक ज देखाएं होगा मगर क्या आप यह जानते हैं यूनिकॉनिक नैशन नमल भी है और वह भी स्कॉट्लैंड का फैक्ट नमर नाइन जैसा कि आप जानते होंगे कि हमारा ब्रेन और बोडी और एक दूशी से मैसेज पहुंचाता है लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि जो होट एर बैलून का यूज बहुत पुराने समय से हुआ रहा है लेकिन क्या प्री जानते हैं कि सबसे पहला वह कौन आदमी था जो कि होट एर बैलून पे चड़ा था दोस्तों का नाम था शीप डग और रोस्टर जीहां वह कोई इंसान नहीं थे बलकि यह जानवरी थे ज हो भी इसलिए बजा था ताकि वो जान सके कि मार्स के विंड कैसा साउंड करते हैं दोस्तों यह तो बाते डॉलेज की है मेरा आपसे यह सवाल है कि क्या आपने उस साउंड को सुना है अगर नहीं सुना है तो चलिए सुन लेते हैं जैसा कि हम सब जानते हैं कि पेट्रॉल और डीजल आने वाले समय में खतम हो जाएंगे और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इंडिया ने एक सोलार पावर्ड एयरपोर्ट बनाये है जिसका नाम है कुचीन इंटरनाशनल एयरपोर्ट जोकी केरला में स्थित है और इ 46,000 सोलर पैनल्स लगी हुए है उस्ता आपको यह फैक्त कैसा लग रहा है कमेंट में जरूर बताईएगा फैक्त नमबर फाइब जैसा कि हम सब जानते कि अनिम्प्लॉइमेंट हमारे कंट्री के लिए बहुत बड़ा समस्य बन चुका है लेकिन क्या आप यह जानते है कि इसका सबसे बड़ा मार्क इसको पड़ा है दोस्तों उस कंट्री का नामें जिम्बाबे जिसमें टोटल 95 पसेंट लोग अनिम्प्लॉइड है स zeigen इसको जैसे कि हम सब जानते हैं कि आजकर इलेक्रिक कार्ज कमाना आने वाला है और दोष्क करें एक्सेडेन भी बड़ जाएगा कि इन अर्समें साउन्ड हमने होता है और दोस्तों इसे तुछको ध्यान में रख दे वे यूएस कि गवर्मिन्ट ने कंपल anci儿 कर गया है कि किसी भी इलेक्रिक कार में आर्टिफिक्शियल लॉइस को रहना ही पड़ेगा दोस्तों एक स्टार है जिसका नाम है युवी शुट जो कि दोस्तों रेड सूपर जाइंट स्टार है और इसको हमनों एक रेडियस से जानते है यानि इसका जो रेडियस से इतना बड़ा है कि इसमें 5 बिलियन संस आ जा सकते हैं आप समझ सकते हैं कि इतना बड़ा होगा और दोस्तों इसका दूरी टोटल 9500 लाइट येर्स दूर है हमारे अर्थ से फैक्ट नमबर टू दोस्तों क्या आप जानते हैं कि अगर अर्थ के पास अपना खुद का सैटन जैसे रिंग आजाए तो क्या होगा दोस्तों ये कुछ ऐसा दिखेगा फैक्ट नमबर वन एटियम रूम के अंदर एसी क्यों लगा रहता है दरसल दोस्तों जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारा एटियम 24 इंटू 7 आउर्स लगतार चलता रहता है और उसमें एक प्रोसेस लगता है जिसको हम लोग कहते हैं एटियम मशीन इंग्रिडेट कंप्यूटर टेक्नलोजी प्रोडकास और यही जो प्रोसेस है एटियम को गरम कर देता है दो दरसल आप समझी गए होंगे कि एसी हमारे ही लिए नहीं लगा रहता है बलकि एटियम मशीन के लिए लगा रहता है दोस्तों में आपको हमारा वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करते हैं सब्सक्राइब कर दें मत जाना और कमेंट में जरूर बताना आपको हमारा फैक्ट्स कैसा लग रहे हैं थैंक्स फोर वाचिंग तिल लास्ट अच्छाइब कर दो भाइक्ट्स